ये जो रीडिंग है ये इतनी ज़्यादा इजी रीडिंग है, अगर आप किसी टेंथ क्लास के जो first time first time exam देने जा रहा है या first time read class attend करने जा रहा है IELTS की, तो वो भी अगर करेगा ना तो आराम से नाइन से नाइन बैंड ले सकता है। ये इतनी ज़्यादा रीडिंग इजी है। ये रिज़ल्ट मुझे कल देखने को मिला। इस रिज़ल्ट के बाद हम अपने क्लास को ऐसे ही कंटिन्यू करेंगे। देख सकते हो 8.5 in listening, 8 band score in reading. और इन्होंने क्या क्या मटेरियल लिया था भाई आपसे एंड बहुत ज़्यादा उसने हेल्प करी। तो ये 25 का रिजल्ट है, कल आया था, बट कुछ लोगों का रिजल्ट है इन्वेस्टिगेशन में चला गया है। नेक्स्ट वन देख सकते हो, इन्होंने पांच बार पेपर दिया। इन्होंने कहा कि सर थैंक यू, आपका आपने बहुत हेल्प करी, मुझे डिज़ायर बैंड स्कोर आया। बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट जर्नी थी मेरी। मैंने इनसे एज ए ह्यूमैनिटी पूछा कि कैसी डिफ़िकल्ट जर्नी थी, इन्होंने मुझे अपनी बात बताई। देख सकते हो कि सर पांच बार पेपर दिया, मेरा एग्ज़ाम क्रैक नहीं हुआ, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम आ रही, बट आपने करवा दिया। ये मेरा Instagram page है IELTS वाला INDIA। यहाँ पर दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च में जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं स्टूडेंट के रिजल्ट प्लस मेरे मटेरियल से जो कुछ देखने को मिल रहा है, listening, reading, writing and speaking, वो सबके प्रूफ यहाँ पर अवेलेबल है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर किसी को मटेरियल चाहिए तो मुझे whatsapp के ऊपर मैसेज कर सकता है। हम 2025 क्यू कार्ड देते हैं, 2025 रीडिंग देते हैं, 2025 हम स्पीकिंग क्यू कार्ड देते हैं। 100% ट्रू प्रूफ वहाँ पर देखो, देन आप मुझे whatsapp के ऊपर मैसेज कर सकते हो। whatsapp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। मैं आपको पहले ही कह रहा हूँ उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको रीडिंग टफ लगती है, बट हमारी कोशिश इसमें ये आपको स्किल सिखाने की है, बिकॉज अगर आपने रीडिंग की स्किल सीख ली प्लस स्किल के साथ आपने एक ग्रामर को कैसे शो करते हैं रीडिंग वाले आंसर को फाइंड करने में, ये सीख लिया ना, जितनी मर्जी गंदी रीडिंग आ जाए, लोग बोलते हैं इजी मॉडरेट, बट चाहे डिफ़िकल्ट रीडिंग भी आ जाए उसमें भी आप आराम से सेवन प्लस बैंड स्कोर ले सकते हो। इस सबसे ज़्यादा इजी रीडिंग में मैं आपको सिखाऊंगा आज एमसीक्यू, एमसीक्यू को कैसे फाइंड करते हैं और इसका आंसर कैसे हमें मिल जाता है। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन देखिए, what did archaeologist South Germany discover, कि वहाँ के अब आर्कियोलॉजिस्ट क्या होते हैं, जो साइंटिस्ट होते हैं, जो डिस्कवर करते हैं। अब हमारा सिनोनिम मुझे मिल चुका है, अब इसको मैं क्या कह सकता हूँ, इसको मैं साइंटिस्ट भी कह सकता हूँ, क्योंकि साइंटिस्ट का मीन्स भी सेम यही होता है कि अब वहाँ पर साइंटिस्ट को ऐसा क्या मिला साउथ जर्मनी में, मतलब डिस्कवर वहाँ पर फाउंड लिखा हो सकता है, डिस्कवर का मीन्स फाउंड, बिकॉज मुझे ग्रामर भी ऐड करनी है। ग्रामर अब क्या है कि उनको क्या मिला, व्हाट डिड मतलब उनको डिड मतलब कि पास्ट में, पास्ट में ऐसा क्या मिला जिसकी वजह से साउथ जर्मनी ने उनको डिस्कवर किया। डिस्कवर मीन्स अब वोकेबलरी आ गई, प्लस सिनोनिम्स आ गए। इसका मतलब क्या है? फाउंड करना, डिस्कवर करना, उसको खोजा गया। अब खोजा क्या उन्होंने, हम इस पैराग्राफ में देखते हैं। अब इसका वर्ड आर्कियोलॉजिस्ट का वर्ड साइंटिस्ट भी लिखा हो सकता है, इसके अलावा कुछ और वर्ड भी लिखा हो सकता है। मुझे समझना है इसकी ग्रामर को। अगर आपने ये चीज़ें सीख ली, स्किल सीख ली, तो आराम से बैंड स्कोर आ सकते हैं। अब मेरी ग्रामर क्या थी, पहली वर्ड did, सेकंड इज मेरे वोकैबुलरी सिनोनिम क्या है ये। अब ये दोनों मेरे कीवर्ड है, इसको मैंने अंडरलाइन कर कर अपने माइंड में कीप it कर लिया कि क्वेश्चन है वो पास्ट में है, प्लस यहाँ पर जो वोकैबुलरी जितनी कि मेरे माइंड ने काम किया उतना का मैंने आंसर फाइंड किया। अब क्या है, रिमेन्स ऑफ थर्टी डेड एनिमल्स, कि वहाँ पर उनको थर्टी फोर डेड एनिमल्स मिले, प्लस ग्रेवयार्ड कंटेनिंग थर्टी सेक्टोन्स। सेक्टोन्स होते हैं कि हमारे पिंजर, जैसे हमारी बॉडी का मांस सड़ जाता है, गल जाता है और वहाँ पर पिंजर रह जाता है, उनको वो मिले। रलिक्स ऑफ अर्ली सिविलाइजेशन, कि उनको वहाँ पर अर्ली में कुछ फाइंड करने को मिला। Nine adult males, seven adult females and सोलह चिल्ड्रन, कि उनको नाइन अडल्ट मेल मिले, सेवन, सेवन अडल्ट फीमेल्स मिली एंड सिक्सटीन चिल्ड्रन मिले। अब मुझे देखना है कि वहाँ पर उनको एक्चुअल में मिला क्या है। चलो अब हम अपने पैराग्राफ में चलते हैं। हमारा पैराग्राफ है वॉलेंस के ऊपर। इन 1983 की उन्होंने बात की, 1983 में जो आर्कियोलॉजिस्ट थे वहाँ पर साइंटिस्ट थे इन साउथ जर्मनी डिस्कवर्ड। यहाँ पर डायरेक्ट आंसर लिखा हुआ उन्होंने। ये उन स्टूडेंट्स के लिए होती है जो बेस बनाना चाहते हैं। बेस मतलब कि स्टार्टिंग में ही अपना धीरे धीरे, जैसे पहले इजी रीडिंग ली, फिर थोड़ी सी टफ ली, फिर थोड़ी सी और टफ ली, देन मॉडरेट ली, ऐसे करके जो अपना बेस बनाना चाहते हैं। तो उनको मैसिव ग्रेव कंटेनिंग में क्या मिला, थर्टी फोर सेकलटॉन्स, मतलब सेकलटॉन्स वही हमारे पिंजर वगैरह उनको मिले। But they they included nine adults, nine adult males, seven adult females and sixteen children. अब उसने अगेन नेक्स्ट में दो आंसर और लिख दिए। यहाँ पर सेम जैसे उन्होंने लिखा था कि nine adult, seven adult females and sixteen children. अब मैं कंफ्यूजन हूँ कि मैं डी आंसर लगाऊं या फिर मैं बी आंसर लगाऊं, क्योंकि ये दोनों आंसर तो आने वाले है नहीं। अब मैं कंफ्यूज किसमें हूँ, बी में और डी में। अब देखिए यहाँ पर उसने क्या किया, वहां पर उसने किसकी बात करी थी, पास्ट की। अब पास्ट में अब उसने वहां पर डिड लगाया, वहां पर डिस्कवर था, यहां पर उसने पास्ट में बात कर दी डिस्कवर्ड, पास्ट की बात कर दी। अब उसने पास्ट की बात कर दी, प्लस वहां पर कंटेनिंग लिखकर मतलब कि उसको फाइंड करा गया थर्टी फोर। अब यहां पर फुल स्टॉप आ गया।
अगर यहाँ पर बट आता, आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, अगर दे की जगह पर यहाँ पर बट आता जहाँ इसके अलावा कोई अदर स्टेटमेंट आती जो इसके ऑपोजिट थी, तब हमारा आंसर ये नहीं आना था, क्योंकि उसने बट लगा दिया था। बट एक खतरे की निशानी मान लो कि खतरे की एक निशानी होता है। अगर दे की जगह बट होता तो हमारा आंसर नेक्स्ट ये आना था, क्योंकि बट के बाद उसने हमारा आंसर दिया होता है ज़्यादातर जो डिफिकल्ट रीडिंग होती है उसमें। बट यहाँ पर उसने क्या किया, यहाँ पर उसने ऐसा कुछ भी नहीं दिया, फुल स्टॉप लगाकर उसने अपनी नेक्स्ट लाइन में बारे बताया है कि इसमें ये कुछ हुआ था। अब जो मेरा आंसर है वो क्या है, बी। अब मेरा जो राइट आंसर मुझे मिला वो मुझे मिला बी आंसर। मैं आपके लिए इसलिए शॉर्ट रीडिंग लेकर आया हूँ ऐसे वाली कि आपको मैं ग्रामर स्किल सिखा दूँ कि अच्छे से स्कोर आ जाए। अब मुझे नहीं पता कि आप किस वे में लोगे, इसको पॉजिटिव वे में लोगे, नेगेटिव वे में लोगे। मैं आपसे कोई पैसे नहीं ले रहा, फ्री सिखा रहा हूँ, जस्ट टाइम आपका लग रहा है। अगर ज़्यादा पैसे आपके पास हैं, छः हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार रुपये आपके पास है, तो जाकर इंस्टीट्यूट में एजुकेशन ले सकते हो, वहाँ पर पेड है। और मुझे नहीं लगता कि इतने अच्छे से वो सिखाते होंगे ज़्यादातर, मैं सभी को नहीं कह रहा, पर ज़्यादातर ऐसे नहीं सिखाते। नाइन्टी परसेंट मैंने भी बहुत सारे विजिट करे हैं इंस्टीट्यूट। प्लस सेकंड, अब नेक्स्ट वन क्या है, अब नेक्स्ट वन में मेरा जो आंसर है वो क्या है, why did scientist suggest that those people were killed while running away. कि उसने क्या कहा, अब कीवर्ड अंडरलाइन करने हैं हमने कि जो सेकंड हमारा क्वेश्चन है, why did scientist, कि जो साइंटिस्ट थे वहाँ के, उन्होंने क्यों सजेस्ट किया, क्या सजेस्ट किया उन्होंने, मतलब कि ये टोटली फिर मेरा पास्ट में चला गया, क्योंकि यहाँ पर एक डिड लगा हुआ है, देन उसने सेकंड फॉर्म लगाई हुई है। अब ये भी मेरा पास्ट में है, तो ध्यान से देखिए पास्ट की यहाँ पर बात कर रहा है कि दोज पीपल जो ये लोग थे वर किल्ड, कि ये रनिंग अवे करते टाइम ये मारे गए, रनिंग अवे करते टाइम ये लोग मारे गए, वर किल्ड, यहाँ पर वर किल्ड की बात कर रहा है। अब बाय किसके द्वारा मारे गए, कैसे मारे गए, ये चीज़ हमें फाइंड करनी है। तो इसके कीवर्ड उसने क्या दिए हुए हैं हमें नीचे, their skeletons showed signs of fatal trauma, मतलब कोई ट्रूमा नाम की कोई, अ, बीमारी वगैरह या कोई एनीथिंग एल्स कह सकते हैं, उसकी वजह से। देर वर सिक्सटीन चिल्ड्रन, कि सोलह चिल्ड्रन थे। During the period organised group violence was very frequent, कि ड्यूरिंग द पीरियड ऑर्गेनाइज्ड और सॉरी ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप, मैंने ऑर्गेनाइज्ड बोल दिया, सॉरी उसके लिए, और मैंने देखा नहीं spelling. Violence was very frequent, कि वॉलेंस जो उसका था काफ़ी फ्रिक्वेंट था। तो अब their skeletons did not show any signs defensive wounds, मतलब कि उसने कोई साइन शो नहीं किया, वहाँ पर उनको कोई सुराग नहीं मिले। तब साइंटिस्ट ने क्या सजेस्ट किया कि ऐसा क्यों किया कि वो इस, इस वे के साथ मारे गए। अब इसको देखते हैं कि उसने पैराग्राफ में क्या लिखा है। ध्यान से देखिए, यहाँ पर उसने फिर साइंटिस्ट पास्ट की बात करी है, देन उसने वोकेबलरी और प्लस ज़्यादातर इसमें उसने ग्रामर ही ऐड करी है, वोकेबलरी अब सिनोनिम्स पैराग्राफ में वो ऐड कर सकता है। तो all of these, sorry, all of the skeletons showed signs of fatal trauma, की मतलब कि जितने भी वो शो कर रहा था वो किस में शो कर रहा था, ट्रूमा नाम से एंड साइन वगैरह उसके थे, इंक्लूडिंग हेड वोन्ड्स, उनके हेड वोन्ड्स भी इंक्लूड थे। None of them showed any signs to would suggest they kill were running away. But यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर टू आंसर का कंफ्यूज करा गया है। यहाँ पर वो किस में कंफ्यूज कर रहा है हमें, एक तो हमें वो ए में कंफ्यूज कर रहा है, एक वो हमें डी में कंफ्यूज कर रहा है। देर सिक्सटी चिल्ड्रन की बात नहीं करी, ड्यूरिंग द पीरियड ऑर्गेनाइज्ड इसकी बात भी नहीं कर रही, ग्रुप ऑफ वॉलेंस फ्रिक्वेंट की बात नहीं करी। अब वो बात कर रहा है ए की और डी की। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कॉमा दिया हुआ है जो आंसर हमें कंफ्यूज करेगा। अब यहाँ पर उसने क्या दिया हुआ है, कॉमा दिया हुआ है। अब ध्यान से इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए, डिफिकल्ट रीडिंग में ये क्वेश्चन ऐसे ही देखने को मिलता है। डिफिकल्ट रीडिंग में क्या होगा, उसने यहाँ पर बात कर दी ऑल ऑफ, मतलब कि हमारे पिंजर वगैरह की जो उसके साइन मिलते हैं वो किसके, ट्रूमा नाम से मिलते हैं, ठीक है। उसने यहाँ पर बात कर दी कि जो इसके पिंजर के निशान हैं वो किससे मिलते हैं, बट यहाँ पर उसने सिर्फ शो किया है कि उसके साइंस है वो इसके साथ मिलते हैं, बट यहाँ पर वो किसकी बात कर रहा है, साइंटिस्ट सजेस्टेड दैट, कि साइंटिस्ट ने क्या सजेस्ट किया। बट यहाँ पर कॉमे से पहले उसने कहीं भी साइंटिस्ट की बात नहीं करी कि साइंटिस्ट ने ये कहा। अब ये जो आंसर होते हैं ये टू टाइप से होते हैं। फॉर एग्जाम्पल दैट, आप ध्यान से सुनने की कोशिश करिए, यहाँ पर भी अगर मुझे हाफ इन्फॉर्मेशन दी है, हाफ इन्फॉर्मेशन मेरी अलग है, हाफ इन्फॉर्मेशन मेरी अलग है, सो मेरा आंसर रॉन्ग हो सकता है। अगर पहली स्टेटमेंट में, जैसे यहाँ पर बात कर रहा है ए की, पहली स्टेटमेंट में वो ए की बात कर रहा है, अगर वो हाफ इन्फॉर्मेशन की बात करता है तो मेरा आंसर ये नहीं आएगा, मुझे फुल इन्फॉर्मेशन चाहिए। अब यहाँ पर ए की उसने बात कर दी, ठीक है, जो भी बीमारी वगैरह थी उसके साथ रनिंग अवे करते टाइम वो लोग मारे गए। अब इसकी बात कर दी, यहाँ पर उसने क्या लगा दिया, कॉमा लगा दिया। अब उसने कॉमा लगा दिया। अब नेक्स्ट में क्या बोला, इंक्लूडिंग हेड वॉन्ड्स, मतलब कि इंक्लूडिंग क्या थे उसके, हेड वॉन्ड्स भी थे, बट नन ऑफ देम। अब देखिए उसने क्या बोला, नन ऑफ देम, इसके अलावा अब showed any signs of defensive wounds suggesting, देखिए कॉमा लगाकर जहां पर जो साइंटिस्ट ने सजेस्ट किया था they were killed were running away. अब यहाँ पर नन ऑफ देम इसके अलावा शो होता है कि जहां पर जो हुआ था, जो साइंटिस्ट सजेस्ट कर रहे हैं और वो किसकी वजह से मारे गए थे, रनिंग अवे। तो मतलब जो हमारा राइट आंसर वो एक डी आंसर है, बिकॉज बिकॉज यहाँ पर कहीं भी शो नहीं कर रहा, जस्ट एक रनिंग अवे के साथ ही वो शो कर रहे हैं कि did not show any signs and differ words, कि मतलब कहीं पर भी जो पिंजर वगैरह के साइंस एंड वो चीज़ें शो नहीं करी गई थी। We were killed running away, और रनिंग अवे के साथ वो मतलब कि मारे गए थे। तो यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर कहीं भी वो शो नहीं कर रहा कि वो किस वजह से यहाँ पर मारे गए थे, जस्ट रनिंग अवे ही हमें शो कर रहा है। सो जो हमारा राइट आंसर है हंड्रेड परसेंट वो हमें डी देखने को मिलता है। अब आपने क्या करना है, आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक दो क्वेश्चन मैंने सॉल्व आउट करे हैं, टू क्वेश्चन आपने सॉल्व आउट करने हैं। मीन्स कि three, three number question and four number question का आपने आंसर फाइंड करना है। अब आप मुझे बताओ इसमें आंसर ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा, डी आएगा। Same here A B C D. अब इन दोनों का जो आंसर है आपको किस में मिलेगा, दोनों का आंसर आपको मिलेगा यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक। मैं आपको पहले एक चीज़ बता देता हूँ, इसमें आपको टू टू आंसर मिलेंगे, मतलब ए भी मिल सकता है, बी भी मिल सकता है। दो आंसर इसमें होंगे, दो आंसर नहीं होंगे। अब आपको दो आंसर कंफ्यूज करेंगे, भाई ए लगाऊं कि बी लगाऊं, सी लगाऊं या फिर डी लगाऊं। अब आप चॉइस करो इनका एक राइट आंसर, देन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, देन मैं आपको कमेंट में बताऊंगा कि आपका आंसर सही है या फिर आपका रॉन्ग है। पर आपको कन्फ्यूज़न कहाँ होगी, अगर आपने कन्फ्यूज़न से बचना है तो आप थोड़ा सा माइंड यूज़ कर कर ग्रामर को यूज़ कर लेना, प्लस वोकैबुलरी को यूज़ कर लेना। अगर राइट आंसर फाइंड करना है इन दोनों का, यहाँ पर आपको टू टू ऑप्शन देखने को मिलेंगी, तो क्या यूज़ कर लेना, थोड़ा सा दिमाग लगाकर अपना माइंड लगाकर ग्रामर प्लस किसको, वोकैबुलरी को, और हंड्रेड परसेंट आपको एक राइट आंसर मिल जाएगा। अच्छी लगी हो वीडियो तो सब्सक्राइब इस चैनल को जरूर करना।